हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल POLYTECHNIC CLASSES में। आज हम डिस्कस करेंगे कुछ important questions इंजीनियरिंग मटेरियल से रिलेटेड, जिसमें हम लोग काफ़ी चीज़ें आपको बताएंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। ये क्वेश्चंस इन बच्चों के लिए दिए गए हैं जो वहाँ पर जो बच्चे क्वेश्चंस को अच्छे से तैयारी कर चुके हैं, सिलेबस को पूरी तरीके से पढ़ चुके हैं, उनके लिए क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी आने वाले एग्जाम्स हैं ये उनके लिए बहुत फ़ायदा हमारा करेगा। और जिन लोगों ने नई तैयारी की है उनके लिए भी ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को मार्क कर लें, यही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। इन्हीं क्वेश्चंस में से ही मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं वो हमारे एग्जाम में आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, सबसे पहला क्वेश्चन है अभियांत्रिकी पदार्थों के वर्गीकरण और उद्देश्य का चयन सिद्धांत के व्याख्या कीजिए। मीन्स इसमें इंजीनियरिंग मटेरियल का क्लासिफिकेशन बताना है और इसके ऑब्जेक्टिव बतानी है, दोनों चीज़ें हमें बतानी है, ठीक है। और क्या क्या इसका प्रिंसिपल है, मतलब मीन्स अगर कभी कभार बेसिक्स क्वेश्चन आ जाता है कि ये पूछ ले कि हमारे इंजीनियरिंग मटेरियल में कौन-कौन से मटेरियल्स का यूज़ किया जाता है और किस किस तरह से एप्लीकेशंस होते हैं, तो उन चीज़ों के बारे में भी एग्जाम में इस आने क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, अभियांत्रिकी पदार्थों के विभिन्न यांत्रिक गुणों का वर्णन कीजिए। मीन्स जो भी हमारी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, जो भी यांत्रिक गुण हैं, जैसे हमारी फटीग होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, इस टाइप की जितनी भी हमारी इस मटेरियल की स्ट्रेंथ्स हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं, इन सब प्रॉपर्टीज़ को पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इन सब में से कोई भी एक क्वेश्चन आता है। जैसे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें निम्नलिखित पदों को समझिए, इसमें लिखा है स्ट्रेंथ, प्लास्टिसिटी, तन्यता और फटीग। ये चार हमारे जो हैं क्वेश्चन हैं। कभी-कभी इस तरीके से भी पूछा जाता है कि भाई पद में कुछ हो हमारे इस तरीके से होते हैं कि जो हमें पूछे जाते हैं क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो कभी-कभी आते हैं कि यांत्रिक गुणों को बताइए, और कभी-कभी आते हैं हमारे इस टाइप से क्वेश्चंस हमारे आ जाते हैं। तो कभी दो नंबर में भी क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं, और कभी-कभी इस टाइप के क्वेश्चन फाइव मार्क्स में भी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, कास्ट आयरन के उत्पादन का संक्षिप्त विवरण दीजिए और कास्ट आयरन के प्रकारों के वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर कास्ट आयरन के हमें कई सारे पार्ट्स को बताना है, कई प्रोडक्शन को बताना है, कई टाइप के कास्ट आयरन को एक्सप्लेन करना है। तो इस टाइप से भी क्वेश्चन हमारा आता है जिसमें हमारे प्रोडक्शंस को बताए जाते हैं और उसके प्रकारों को एक्सप्लेन किया जाता है। तो ये क्वेश्चन भी कास्ट आयरन के टॉपिक से बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि ये क्वेश्चन हमारा कभी भी एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, स्टील उत्पादन में विभिन्न प्रोसेसों के नाम बताइए और स्टील उत्पादन में बेसेमर प्रोसेस का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है कि स्टील का प्रोडक्शन के मेथड्स क्या होते हैं और स्टील जो प्रोडक्शन में हमारा कोई एक प्रोसेस है उसके बारे में भी एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करने को एग्जाम में आ जाता है, जो कि हमें सिलेबस में भी दे रखा है और इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ज़रूरी है, हो सकता है कि नाम से भी आ सकता है बेसेमर प्रोसेस, और हो सकता है कोई भी एक प्रोसेस हमारा विभिन्न प्रोसेसों में से आ सकता है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, सिक्स्थ क्वेश्चन, स्टील का वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है, क्लासिफिकेशन में पढ़ाना है।
कार्बन की प्रतिशत मात्रा के आधार पर विभिन्न प्रकार के स्टील का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो according to the carbon percentage हमें ये बताना है कि स्टील की जो वेरिएशन है वो कार्बन परसेंटेज के हिसाब से किस तरीके से ये वेरी कर रहा है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन है हमारा कि एलॉय स्टील में एलॉइंग तत्वों का समावेश किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किया जाता है, संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। ठीक, तो एलॉय स्टील में हम लोग कई सारे एलिमेंट्स को मिलाते हैं, कई एलॉइंग एलिमेंट्स को मिलाते हैं और उनके ऑब्जेक्टिव्स को यहाँ पे पूरा किया जाता है इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन में ये कभी भी एक क्वेश्चन आ सकता है एलॉय स्टील से रिलेटेड क्वेश्चन, जिसमें हमें काफ़ी एलॉइंग एलिमेंट्स के बारे में बताया जाता है कौन कौन से एलिमेंट्स को मिला रहे हैं और किस ऑब्जेक्टिव्स के लिए हम लोग इसे मिला रहे हैं। तो ये सेवेंथ क्वेश्चन भी हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, एट्थ क्वेश्चन, निम्न एलॉय स्टील की प्रतिशत संरचना, गुण और उपयोग दीजिए। तो इसमें क्या है कि जो हमारे एलॉय स्टील्स होते हैं उनकी जो परसेंटेज होती है, क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो कभी एग्जाम में इस टाइप से भी क्वेश्चन हमारे आते हैं। जैसे हमारा पहला है हाई स्पीड स्टील, दूसरा है स्टेनलेस स्टील, तीसरा है सिलिकॉन स्टील। तो कभी-कभी एग्जाम में इस टाइप से भी पूछे जाते हैं कि तीन स्टील के नाम दे दिए, उनमें से किसी दो क्वेश्चन को करना होगा, कोई भी दो जैसे दे दिया, या एट्थ क्वेश्चन में आप देख सकते हैं पूरा कि एलॉय स्टील की प्रतिशत गुणा संरचना, संरचना, गुण, गुण और उपयोग हमें बताना है। तो ये चीज़ भी हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ की बात की है, एल्यूमिनियम के एस्क और यांत्रिक गुणों का वर्णन कीजिए। तो कभी-कभी और भी पूछ लिया जाता है, एल्यूमिनियम की और क्या है, उनकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पूछ लिया जाता है। तो ये आपके सिलेबस में तीन चीज़ दे रखी हैं, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम दे रखा है, कॉपर दे रखा है और जिंक दे रखा है। तो ये तीनों जो है हमारे ये इंपॉर्टेंट है। इन तीनों में से कोई भी क्वेश्चन, किसी तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कभी यूजेस से रिलेटेड पूछ लेंगे, कभी प्रॉपर्टी से रिलेटेड पूछ लेंगे, ठीक है, इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है। तो इन क्वेश्चनों के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है एग्जाम में और इस टाइप के क्वेश्चन भी हमारे आते हैं। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, टेंथ है हमारा, ऊष्मा उपचार से क्या समझ सकते हैं, ऊष्मा उपचार के उद्देश्य बताइए। तो हीट ट्रीटमेंट के बारे में बताना है पूरा, हीट ट्रीटमेंट हमारा ये किस तरीके से वर्क करता है, क्या हीट ट्रीटमेंट होता है, क्या क्या उसके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, ये सारी चीज़ें हमें टेंथ क्वेश्चन में कवर करना है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा इंपॉर्टेंट है जो हीट ट्रीटमेंट रिलेटेड टॉपिक्स में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इलेवेंथ क्वेश्चन है, कूलिंग वक्र पर स्टील के मार्टिनसाइट रूपांतरण समझाइए। तो मार्टिनसाइट जो ट्रांसफॉर्मेशन है, मार्टिनसाइट ट्रांसफॉर्मेशन किस तरीके से होता है कूलिंग कर्व्स में, जैसे ट्रिपल टी कर्व होता है हमारा, कूलिंग कर्व्स होते हैं, तो ये कर्व में जो स्टील का ट्रांसफॉर्मेशन होता है हमारा ऑस्टेनाइट में, मार्टिन मार्टिनसाइट में, तो ये जो हमारे ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं इसको आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा हमारा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इससे आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं कि क्या-क्या इससे पूछ लिया जाए। कभी मार्टिनसाइट ट्रांसफॉर्मेशन पूछता है, कभी ऑस्टेनाइट वाला ट्रांसफॉर्मेशन भी पूछता है।
ठीक है, तो ये हमारा भी सब हमें पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट है ट्वेल्थ, ऊष्मा उपचार के सभी संक्रियाओं के उद्देश्य बताइए, अनिलिंग प्रक्रिया का विधि बताइए। तो क्या ऑब्जेक्टिव हमारे, जैसे मान लो डिफरेंट प्रोसेस होते हैं हमारे, एनीलिंग होता है, कार्बोराइजिंग होता है, नॉर्मलाइजिंग होता है, और टेम्परिंग होता है, ठीक है। तो ये हमारे कई सारे प्रोसेसेस होते हैं, तो सभी प्रोसेसेस को पढ़ना पड़ेगा विथ फिगर के साथ। कोई भी एक फिगर के साथ एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या इस टाइप से भी हमारा आता है कि हमारा एनीलिंग प्रक्रिया की विधि बताइए, तो इस टाइप से भी हमारा कभी क्वेश्चन आता है। तो ये सारे प्रोसेस को पढ़ने पड़ेंगे, सभी प्रोसेस को फिगर के साथ डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे ट्वेल्थ क्वेश्चन को। चलिए आगे नेक्स्ट बात करें, थर्टीन क्वेश्चन है, सतह कठोरीकरण क्या उद्देश्य है, इनकी चार विधि को बताइए। तो केस हार्डनिंग के बारे में बताना है, केस हार्डनिंग के क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं और क्या उसके प्रोसेस है, जैसे कार्बराइजिंग है हमारा, नाइट्राइडिंग है, तो इस टाइप से जो हमारे डिफरेंट प्रोसेस है वो सब हमारे किसमें आते हैं, केस हार्डनिंग में, सतह कठोरीकरण में। तो इन चीज़ों को हमें बताना होगा कि किस तरीके से हमारे वर्क करता है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं फोर्टीन क्वेश्चन, अविनाशकारी परीक्षणों की निम्न टिप्पणी लिखिए। अब जो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग होती है हमारी, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में कई सारी हमारी टेस्टिंग होती है, ठीक है, जैसे मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्टिंग होती है, रेडियोग्राफिक टेस्टिंग होती है, तो इस टाइप से हमारी कई टेस्टिंग होती है। तो इन सारे टेस्टिंग को हमें पढ़ना पड़ेगा। कोई भी एक टेस्टिंग पूछी जा सकती है, नाम से भी आ सकती है या कोई एक विधि के बारे में भी पूछा जा सकता है। जैसे हम आगे बात करें, यहाँ पे मैंने पूरा मेंशन कर रखा है, देखिए फोर्टीन क्वेश्चन में कि x ray radiography, magnetic particle testing, ultrasonic testing, तो ये तीनों टेस्टिंग नाम से भी आती हैं, या कभी पूछ लिया जाता है कि नॉन डिस्ट्रक्टिव एनडीटी जो होता है इसके बारे में पूरा बताइए। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करी जाए, फिफ्टीन क्वेश्चन है हमारा, विनाशकारी परीक्षण। हाँ, डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग के बारे में पूछा जाता है। डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग हमारी क्या होती है और क्या क्या इसके पॉइंट्स होते हैं। जैसे मान लो पहला होता है हमारा टेंसाइल टेस्ट, हार्डनेस टेस्ट, तो इन दोनों से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। हार्डनेस टेस्ट का कोई एग्जाम्पल पढ़ लीजिएगा, कोई एक टेस्टिंग पढ़ लीजिएगा। इसी तरह से टेंसाइल टेस्टिंग की कोई एक एग्जाम्पल पढ़ लीजिएगा, कोई एक टेस्टिंग मेथड पढ़ लीजिएगा, जिससे हमारा ये टॉपिक क्लियर हो। कभी एनडीटी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो ये चीज़ें हमें पता चल जाए। तो आगे हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिक्सटीन। अब सिक्सटीन में है हमारा क्वेश्चन, प्लास्टिक के प्राप्ति सोर्स को बताइए, इनका वर्ग। अब क्या होता है कि प्लास्टिक से भी एक क्वेश्चन हमारा आता है, थर्मोप्लास्टिक से क्या समझते हैं संक्षेप में बताइए, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो ये ध्यान रखिए, प्लास्टिक से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। प्लास्टिक के सोर्स, प्लास्टिक का क्लासिफिकेशन, थर्मोप्लास्टिक के बारे में पूरा पढ़ना, इसके एग्जाम्पल पढ़ना पड़ेगा, और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, और ध्यान रखिएगा इन दोनों के बीच में डिफरेंस, ये थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक के बीच में डिफरेंस, तो ये पूरा पढ़ लीजिएगा प्लास्टिक से रिलेटेड। ये सारा टॉपिक हमारा प्लास्टिक में कवर किया गया गया है।
ठीक है, आगे हम बात करें नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन है, कंपोजिट मटेरियल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ठीक, तो कंपोजिट मटेरियल लास्ट टॉपिक है हमारा लास्ट चैप्टर का, जिसमें कई सारे मटेरियल्स दिए गए हैं, कंपोजिट मटेरियल, एडेसिव मटेरियल, तो उनमें से एक हमारा है कंपोजिट मटेरियल। तो ये कंपोजिट मटेरियल के यूजेस, क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या इसके और यूजेस हैं, तो ये सब चीज़ों को आप पढ़ लीजिएगा। इन सब चीज़ों से क्वेश्चन बहुत आता है, एक क्वेश्चन ज़रूर कवर करता है इसमें। एडेसिव्स, एडेसिव से भी आता है हमारा कि एडेसिव्स हमारे क्या होते हैं और एडेसिव के यूजेस। तो ये एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, एग्जाम में बहुत पूछते हैं कि भाई कंपोजिट मटेरियल क्या होता है, एडेसिव्स क्या होता है। कभी-कभी सिरेमिक्स से भी रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये सारे मटेरियल्स जो हैं इन सबको पूरा डिटेल में पढ़ लीजिएगा एक बार। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो सारा हमारा कवर किया जाए। जैसे एटीन क्वेश्चन हम देख सकते हैं, सिरेमिक्स के उपयोग बताइए, तो कभी-कभी एग्जाम में आता है कि यूज़ ऑफ सिरेमिक्स, तो एक बार आप पढ़ लेंगे यूज़ ऑफ सिरेमिक्स तो ये आपको कवर कर जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को संक्षेप में बताइए। अभी इसको पूरा बताना है। यूनिट सेल सेकंड चैप्टर से हमारा क्रिस्टल और ये हमारा स्पेस लैटिस। तो ये कभी-कभी बेसिक क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि यूनिट सेल क्या होता है, क्रिस्टल क्या होता है, स्पेस लैटिस क्या होता है, तो इन सब चीज़ों के बारे में आता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट, फलत केंद्रित घन संरचना जो उसे कहते हैं एफसीसी, ये गलत लिख गया एफसीसी। उसके बाद अंत केंद्रित घन संरचना बीसीसी और एफसीपी, इन सबको आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। इन सब के बारे में कभी-कभी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, इसके आने एफसीसी के, बीसीसी के और एचसीपी, ये तीनों हमारे कोर्स में दे रखे हैं और इन तीनों से कोई ना कोई क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं। या तो ये पूछ सकता है एटॉमिक पैकिंग फैक्टर क्या होता है, या number of units in a cell क्या हो सकते हैं। तो ये, ये सब चीज़ें हमारे, ये सब चीज़ें हमारे इस क्वेश्चन में कवर की जाएंगी। ठीक है बेटा, तो ये सारा क्या है, ये सारा चीज़ें हमारे पूछी जाती हैं एग्जाम में। और ये हमने जो टोटल आपको ट्वेंटी क्वेश्चन दे रखे हैं, ये ट्वेंटी क्वेश्चन हमारे क्या हैं, ये ट्वेंटी क्वेश्चन हमारे कवर किए जाएंगे। ठीक है बेटा, तो ये हमारे टॉपिक्स कवर होते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं कि जो बच्चों ने नहीं तैयारी की है इन क्वेश्चंस की या इन सब्जेक्ट की, तो इन सब्जेक्ट के बारे में आप पूरा डिटेल में पढ़ लीजिएगा इन चीज़ों को, और इन चीज़ों के बारे में हमें बताइएगा। जैसे बात कर रहे हैं हम लोग कि ये इंजीनियरिंग मटेरियल जो है बेटा, ये टॉपिक्स में हमारे कई सारे टॉपिक्स दे रखे हैं और कई सारे टॉपिक्स में बहुत लेंथ में दे रखा है, तो लेकिन मैंने सेलेक्टेड क्वेश्चन सर्च किए हैं जिनमें से आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन जो हैं, इन ट्वेंटी क्वेश्चंस को पूरा पढ़ लीजिएगा और ये twenty question most important questions हैं और हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, तो thank you guys.